Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. बात चल रही है CUET PHYSICS की तैयारी 2023। तो आगे बढ़ने के पहले इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, उस लिंक को ज्वाइन कर लें। वो CUET का व्हाट्सएप ग्रुप है और उस ग्रुप में आपको तैयारी करने में मदद मिलेगी। चलिए आइए आगे चलते हैं। अ, तो अब देखते हैं, हम बात कर रहे हैं कि फिजिक्स में क्या-क्या पूछा जाएगा। फिजिक्स में इस वर्ष जो आपका CUET का पेपर होता है उसका सिलेबस क्या है, उसमें आपको क्या-क्या टॉपिक तैयार करने हैं। तो मैं बात कर रहा हूँ हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम की। तो सबसे पहला जो टॉपिक है जिसे मैं हिंदी में बोला जाए विद्युत आवेश एवं क्षेत्र, और इंग्लिश में इसे बोलते हैं इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड। तो आपको चार्ज एंड फील्ड जो है उसकी तैयारी कर लेनी, इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड की, इससे कुछ क्वेश्चन आएंगे। दूसरा जो चैप्टर है आपका चैप्टर नंबर टू जो आपका था आपकी बुक में, स्थिर वैद्युत एवं धारिता, मतलब इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटी। तो कैपेसिटी एंड पोटेंशियल वाला जो चैप्टर है उसे भी आप कंप्लीट कर लें। तीसरा जो चैप्टर है दैट इज इलेक्ट्रिक करंट यानी कि विद्युत धारा, ये वाला चैप्टर भी आएगा। Then फोर्थ है गतिमान आवेश एवं चुंबकत्व यानी कि moving charge and magnetism, okay, magnetism वाला चैप्टर आएगा। Then इसके बाद है फिफ्थ चैप्टर है चुंबकत्व एवं द्रव्य, मतलब magnetism and matter, okay, magnetism and matter, चुंबकत्व एवं द्रव्य, मैग्नेटिज्म एंड मैटर, ओके, जिसमें चुंबक के बारे में पूरी पढ़ाई थी, वो भी चैप्टर इसमें आएगा। Then इसके बाद है अगला चैप्टर नंबर सिक्स जिसका नाम है विद्युत चुंबकीय प्रेरण यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, विद्युत चुंबकीय प्रेरण जिसमें हमने फैराडेज के लॉ वगैरह पढ़े थे। देन सेवन चैप्टर है क्या, एसी यानी कि विद्युत धारा आने वाला है। देन एट चैप्टर क्या, विद्युत चुंबकीय तरंगें यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। देन नाइन है किरण प्रकाशिकी तथा प्रकाशिक उपकरण यानी कि, की, अ, किरण प्रकाशिकी यानी कि रे ऑप्टिक्स है ना, ray optics and optical instrument, ray optics and optical instrument, ये भी आपको आएगा। देन इस, <coughs> देन इसके बाद है तरंग प्रकाशिकी यानी कि वेव ऑप्टिक्स पूरा का पूरा आना है। एंड देन इलेवेंथ पार्ट है आपका विकिरण तथा द्रव्य की द्वैत प्रकृति यानी कि रेडिएशन वाला chapter, radiation and dual nature, ठीक है ना, यानी कि पूरा ट्वेल्थ का सिलेबस ही एक तरीके से आ रहा है। देन इसके बाद ट्वेल्थ चैप्टर में परमाणु यानी कि एटम, एटम चैप्टर है। देन इसके बाद थर्टीन चैप्टर आपका न्यूक्लियाई, एंड फोर्टीन चैप्टर आपका अर्धचालक युक्तियां पदार्थ, ओके, अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिक सेमीकंडक्टर इलेक्ट्रॉनिक्स, पदार्थ मटेरियल एंड युक्तियां डिवाइसेस, ओके। तो सेमीकंडक्टर वाला जो पूरा चैप्टर है वो इसमें पूरा का पूरा आ रहा है। And simple circuit, logical circuits भी इसमें हो सकते हैं। And then fifteen and last chapter इसका संचार प्रणाली यानी कि संचार यानी कम्युनिकेशन सिस्टम, कम्युनिकेशन सिस्टम। तो मतलब कुल मिलाकर के ट्वेल्थ क्लास का जो टॉपिक है पूरा का पूरा उसमें आ रहा है। और मैं आपको सलाह दूंगा कि इस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए आपके पास दो तीन चीज़ें हैं। नंबर वन, आपके पास सारे फॉर्मूले बनने चाहिए। इस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी कंसेप्ट हैं आप इनके फॉर्मूले रट डालो, पहली चीज़ समझ डालो, रटना तो मुश्किल है फिजिक्स में, समझ लो, है ना, उनकी प्रैक्टिस कर लो। और दूसरी चीज़, सबसे ज़्यादा आप तैयारी करो न्यूमेरिकल की। थ्योरी के पीछे बिल्कुल मत भागो, आप केवल और केवल अब न्यूमेरिकल लगाओ। अगर आप न्यूमेरिकल लगाते हो तो ये आपका बहुत मजबूत हो जाएगा और आप इसके क्वेश्चंस कर पाओगे। क्वेश्चन बहुत इजी लेवल के आएंगे, मतलब कैसे आएंगे कि एक टाइम में केवल एक ही फॉर्मूला अप्लाई होगा, चार पांच फॉर्मूले वाले क्वेश्चन मत करने लगना JEE टाइप। ओके, बहुत ही सिंपल टाइप के क्वेश्चन आएंगे, एकदम जो बेसिक टाइप के क्वेश्चन होते हैं वो आएंगे, बेसिक फॉर्मूले टाइप के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है ना। तो फॉर्मूले की तैयारी करो और न्यूमेरिकल लगाओ, यही इस एग्जाम को निकालने का मूल मंत्र है। आपका बहुमूल्य और कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। व्हाट्सएप ग्रुप से जरूर जुड़ जाइएगा और कोई परेशानी है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। Thank you so much for being with Lokesh sir.